पैंतीस चालीस घंटे से ज़्यादा का वक्त हो चुका है और कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा को UTTAR PRADESH पुलिस ने अपने हिरासत में रखा है और अब उन पर मुकदमे भी दर्ज कर दिए गए हैं। हमारे साथ रॉबर्ट वाड्रा जी मौजूद हैं, उनसे सीधा बातचीत करते हैं। रॉबर्ट जी, कैसे देखते हैं, पैंतीस चालीस घंटे से ज़्यादा वक्त हो चुका है, पुलिस की हिरासत में प्रियंका जी हैं और अब मुकदमे भी उन पर दर्ज कर दिए गए हैं।
पहले तो मैं बोलूँगा मुझे बहुत दुख महसूस हुआ कि ऐस, इन परिवारों के लिए जिनके आठ लोग यहाँ मृत्यु हुई है, चार किसान हैं, तीन मेरे ख्याल से बीजेपी के लोग हैं और एक आपके कलीग हैं जो पत्रकार हैं। मुझे अफसोस है कि प्रियंका बस उन परिवारों से मिलना चाह रही थी, उनको सहायता देना चाह रही थी, उनके जो दुख है उसमें शामिल होना चाह रही थी और समझना चाह रहे हैं कि कांग्रेस के द्वारा जो भी उनको कुछ सहायता या जो उनका उनकी इश्यूज़ हैं उसको थोड़ा सा हेल्प करें जैसे भी। अब वो आठ बजे रात को निकली और मुझे बताया, जैसे वो वहाँ पहुँची लखनऊ, उन्होंने बताया कि अभी हम तीन घंटे का सफ़र करेंगे, बारिश का मौसम हो रहा है पर हम पहुँचेंगे वहाँ। फिर मैंने वीडियो देखा जहाँ प्रशासन उनको काफ़ी धक्का मुक्की हुई है और खींचा गया ये वो, और, और जिस तरीके से माहौल था और एक एक महिला के ऊपर जिस तरीके से असुरक्षित पूरा माहौल था और मतलब कि ये लोग बात करते हैं कि सुरक्षित होना, सारे महिलाओं को सुरक्षित की फील होना चाहिए, और मेरे को लग रहा है कि पूरे देश भर में लोगों ने मेरे को मैसेज डाला कि ये बिल्कुल गलत है और ये ये ठीक नहीं है जो हो रहा है। उसके बाद उनको डिटेन कर दिया कर दिया जाता है, ना कोई वारंट है ना कुछ है। अभी डाले हैं जो भी उन, उनको मुकदमे अभी दर्ज किए हैं।
मुकदमे उन पर दर्ज किए।
और मतलब कि मेरी बात हुई थी, मैंने कहा मुझे पता है वो निडर हैं और उनका मकसद है कि मतलब उन परिवारों से मिलने के लिए। और मेरे ख्याल से अगर जैसे वो खाली दो लोग अपने उनके कलीग्स थे जो उनके साथ थे, और अगर वो उनको सुख शांति और आराम से उनको मिलने दिया जाता इन परिवारों से, तो ये इतना बड़ा मुद्दा नहीं बनता। जब लोगों ने देखा कि ये धक्का धुक्की हो रही है और उनको पुश किया जा रहा है, तो उस टाइम कांग्रेस के सारे नेता उठ के और बाहर आए और देश के सारे लोग, उन्होंने देखा एक महिला के साथ जिस तरीके से व्यवहार हो रहा है बिल्कुल गलत है, तो वो वहाँ पहुँचे हैं और, और फिर वहाँ इतने लोग पहुँच गए। और फिर ऑपोजिशन के जो दूसरे लीडर हैं वो भी उन्होंने सोचा अगले दिन कि हमें वहाँ पहुँचना चाहिए या जो भी करना चाहिए, मतलब कि सपोर्ट करना चाहिए, पर जो भी है पता नहीं उनका इरादा क्या था, पर मुझे पता है प्रियंका का कि रात में वो निकली है जहाँ कोई नहीं था और उन्होंने कहा बस मैं उन परिवारों से मिलके मैं वापस आऊँगी, पर फिर मतलब उनको डिटेन किया है एक छोटे कमरे में डाल दिया, गंदगी पूरी थी। और फिर मेरे को बताया, मैंने बताया, उन्होंने बताया, मैंने सफाई वगैरह वहाँ सारी की है कि जैसे वो अपना घर यहाँ संभालती है वैसे ही वो अपनी जगह को सफाई रखी थी।
रॉबर्ट जी, एक बड़ा सवाल ये भी है कि विपक्ष के तमाम नेताओं को पुलिस ने अपने हिरासत में लिया था, अखिलेश यादव की बात करें या और भी नेताओं को, उन सबको तो पुलिस ने छोड़ दिया, प्रियंका जी को इसे पकड़ के रखा और अब उन पर मुकदमा भी दर्ज करा दिया गया। आपको लगता है कि मुख्यमंत्री जो हैं अगर किसी से भयभीत हैं या फिर उनको लगता है कि इनको रोकना चाहिए तो प्रियंका गांधी, इसलिए उनको अभी तक हिरासत में रखा है?
मैं यही कहता हूँ कि देखिए, अगर आप एक महिला से इतना डरेंगे और मतलब कि उन्हीं को डिटेन करके इतने समय के लिए रखेंगे, फिर मुकदमा आप उनके ऊपर रखेंगे, तो उनसे क्या डरते हैं और वो क्या क्या करेंगी अगर उन परिवार से मिल लेंगी? क्या उनको मुख्यमंत्री को लगता है कि वो अपने पद से हट जाएंगे? क्या इलेक्शन हार जाएंगे? क्या बवाल हो जाएगा अगर प्रियंका वहाँ उन परिवारों से मिल लें? तो मतलब क्या घबराहट है कि उनको बस उन्हीं को नहीं मिलने देना है, उनको डिटेन करके रखना है, मुकदमा उनके उनके ऊपर करना है, बाकी सारे जो मर्द हैं, जो लोग हैं ऑपोजिशन के अलग अलग लीडर हैं, उनको रिहा कर देते हैं। तो मेरे को समझ नहीं है, पर देखिए हमारा भी परिवार है, बच्चे हैं जो मतलब घबराते हैं, देखते हैं कि माँ ठीक है या नहीं इतने समय से, तो मैं मैं उनको संभाल रहा हूँ, मैं देखता हूँ कि मैं, मैं उनको तसल्ली देता हूँ कि सब सही है। और मैं भी, मुझे पता है प्रियंका बहुत स्ट्रांग लेडी है और वो मतलब आगे बढ़ेंगी और निडर हैं, वो मतलब कि अपने मुकाम पर पहुंचेंगी जैसे भी है।
आपकी सर कब कब बातचीत हुई प्रियंका गांधी से? अगर अभी आपकी बातचीत की बात करें तो कब लास्ट बातचीत हुई आपसे?
देखिए, ये सब पर्सनल बात है, दो तीन बारी तो बात होती है और मुझे पता है वो ठीक है और मैसेज वगैरह चलता है। अगर वो व्यस्त हैं तो फिर मैं नहीं उनको हर समय पर कितनी बारी करूँगा। अभी हसरत का था, वहाँ भी उनको गले से पकड़ा, इधर से पकड़ा, हाँ हाथरस में।
हाथरस में।
अभी फिर ये यहाँ हुआ है लखीमपुरी पहुँचते पहुँचते, तो मतलब मेरा मतलब है ये चीज़ मेरे को लग रहा है चलती रहेगी, क्योंकि देखिए यही परिवार है जो हर कोने तक पहुँच रहा है, चाहे इलेक्शन हो या नहीं हो, तो हर लोग से मिलते हैं। यहाँ भी पूरे टाइम हमारा ये नहीं कि, कि हाँ इलेक्शन हो रहा है तो इसलिए लोग आ रहे हैं मिलने के लिए या हम वहाँ जा रहे हैं। पूरे देश के हर कोने से लोग आते हैं हमसे मिलने के लिए, प्रियंका से मिलने के लिए और अपनी जो उनकी समस्याएं हैं उसका समाधान ढूंढने के लिए कि कांग्रेस के द्वारा। और जहाँ सुनवाई नहीं होती है तो आ, सारे हमारे जो किसान के भाई हैं वो सब मिलने आते हैं, उनके लीडर मिलने आते हैं कि हमें डेढ़ साल से कोई नहीं सुन रहा है, ये तीन बिल डाल दिए हैं, हमें ऊपर, हमारे ऊपर लाद दिया है, हमारे हित में नहीं है, हमें किसी ने इंक्लूड नहीं किया है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो देखते हुए मतलब कि प्रियंका हमेशा निकलती है लोगों के लिए। और कभी ये झगड़ा वगैरह हो जाता है, पर मतलब कि मैं उनको सपोर्ट पूरा करता हूँ कि आप आगे बढ़िए और मतलब आप जो भी आपसे हो सकता है आपको करिए।
रॉबर्ट जी, तमाम जो आपके बड़े नेता हैं, मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ के, वो गए, उनको एयरपोर्ट पर रुकवा दिया गया, कोई उनसे मिल नहीं सकता है, उन तक कोई पहुंच नहीं सकता है। तो आपको लगता है कि अब वक्त आ गया है कि आप भी UTTAR PRADESH के लिए निकलें, आप वहां पर जाएं, उनसे मुलाकात करें, उनसे बातचीत करने की कोशिश करें वहां पर?
आ, मेरे जाने से मैं नहीं चाहता हूं कि कोई डिस्ट्रैक्शन हो या मतलब कि जो फोकस है वो फोकस हटना नहीं चाहिए। अभी देखिए, हम यहाँ पूरा सपोर्ट कर रहे हैं और जो भी कर सकते हैं हम, मतलब कि मैं चेक कर रहा हूँ कि मैं उनसे बात करता हूँ या मतलब मैसेज कर रहा हूँ या मुझे पता है वो ठीक है और जैसे मैंने बताया वो निडर हैं और ये आ, हर कोने तक जाएंगे। आ, मतलब चाहे यहाँ इलेक्शन हो या इलेक्शन ना हो और कोई भी हादसा होगा वो उसमें जाएंगे, उन परिवारों से मिलेंगे। और आ, मैं हमेशा उनको ये नहीं कह सकता हूँ कि मैं वहाँ पहुँच रहा हूँ या मैं यहाँ पहुँच रहा हूँ या हर जगह पहुँच रहा हूँ। ये उनका काम है या मतलब मैं क्या कहता हूँ, देश सेवा वो सालों से है, सदियों से है, तो मतलब कि आ, मैं हर जगह उनका हाथ नहीं पकड़ सकता हूँ, उनको आगे बढ़ना पड़ेगा और मैं सपोर्ट करता हूँ। और
आप मानते हैं कि जब से प्रियंका गांधी को जिम्मेदारी मिली है UTTAR PRADESH की, वो अपनी जिम्मेदारी को अच्छे से निभा रही हैं, UTTAR PRADESH का दौरा कर रही है और बहुत मजबूती से स्टैंड कर रही है पार्टी को यूपी में।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वो मतलब कि अभी ये नहीं देख रहे हैं कि इसका रिजल्ट क्या होगा, ये वो मेहनत उनकी पूरी है। अगर राहुल ने देखा है कि वो उनको यूपी पूरा संभालना चाहिए तो वो कर रही हैं पूरी मेहनत, मन लगन से पूरा पूरी वहाँ है, मतलब अपना काम कर रहे हैं, पूरे लोगों के द्वारा मिल रहे हैं और जो भी you know communal issues हैं उनसे वो मिल रहे हैं, समझ रहे हैं किसकी क्या ज़रूरतें हैं या क्या प्रॉब्लम्स हैं। तो ये बहुत सारे इश्यूज निकल के आ रही हैं और लोग बहुत ही अपसेट हैं और खुश नहीं हैं वहाँ।
खासतौर पे अगर लखीमपुर की पूरी घटना को देखें तो अब कई सारे वीडियो ऐसे आने लगे हैं जिसमें साफ तौर पे दिख रहा है कि गाड़ी से किसानों को रौंदा गया है, फिर वहां से भागा गया, जबकि लखीमपुर में अभी जो है इंटरनेट बंद है, उसके बावजूद भी कई सारे ऐसे वीडियो आ रहे हैं। तो अब स्वाभाविक सी बात है कि और भी सारे ऐसे साक्ष्य और वीडियो वहां पर मौजूद हैं।
देखिए, सबूत तो सामने है। अब ये जो मिश्रा जी की फैमिली है, कानूनी तौर से उनके ऊपर एफआईआर किया जाए और अगर उन्होंने गाड़ी गलत चलाई है उनके ऊपर मतलब मुकदमा हो, हर चीज़ हो, और आपने प्रियंका को डिटेन कर दिया पर उनके ऊपर कोई मुकदमा नहीं हो रहा है, ना कोई एफआईआर हो रहा है, ना कुछ हो रहा है। तो फिर अब सब जुडिशियल सिस्टम में बिलीव करते हैं, हमारे कानून में बिलीव करते हैं, तो हमें देखना है कि रिजल्ट निकलना चाहिए। अगर जिसने भी गाड़ी चलाई है और लोगों को मारा है तो मतलब कि ये हादसा हुआ है, पूरा देश देख रहा है।
गृह मंत्री, गृह राज्य मंत्री जो है अजय मिश्रा टेनी, उनका जो नाम आ रहा है, उन्होंने पहले जो भाषण दी थी, बताया जा रहा है किसानों को उकसाया था, आप मानते हैं कि उनको बर्खास्त करना चाहिए और उनके बेटे के ऊपर मुकदमा दर्ज होना?
हाँ, बिल्कुल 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 बिल्कुल, यही है मांग, तो यही है। और हमारी मांग नहीं है खाली, ये पूरे देश की मांग है कि पहले आप उनको थम्स डाउन दिखाते हो, आप बोलते हो आप मेरे को जानते नहीं हो, एक एक करके देख लूँगा, और उनका लड़का गाड़ी चला रहा है और वीडियो आ गया है, प्रूफ सामने है कि मतलब गाड़ी चलाते हुए लोग मतलब गाड़ी के ऊपर हैं, गलत है। और मतलब कि हाँ ज़रूर मैं कहूँगा दूसरी तरफ भी गलत है जहाँ उन्होंने गाड़ियाँ जलाई हैं और मारा पीटी, पर देखिए वो वैसे ही इतने परेशान हैं और मतलब कि उसके बाद आप गाड़ी चला के तेज़ चला के उनको मतलब कुचल देते हो तो फिर मतलब रिएक्शन तो होगा ही और हादसे बढ़ते रहेंगे। अगर यहाँ गवर्नमेंट उनको, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, अगर फार्मर्स के साथ समझेंगे नहीं, उनकी मुश्किलों के नहीं समझेंगे, अगर जो उनके हित में जो बिल्स बन रहे हैं उसको ठीक नहीं करेंगे और ऑल पार्टी मीटिंग से ठीक हो सकती है और सारे मतलब कि जो फार्मर्स के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनके साथ बैठे और उसका हल ढूंढे, तभी हम ये जो परेशान लोग हैं सब जगह घूम रहे हैं। कोविड के पास सबके नौकरी भी चले गए, काम भी नहीं थे, बीमार पड़े हुए थे, सार, कोई कमाई नहीं है, तो ये <clears throat> जो परेशानियां हैं वो तो सामने हैं। और मतलब कि अगर पीएम साहब लखनऊ तक पहुंचे और हाँ, और मतलब कि जो मुख्यमंत्री उन्हीं के साथ है, अगर लखनऊ तक पहुंचे तो थोड़ी दूर और है लखीमपुरी, वहाँ पहुंचे, उनसे बातचीत करें, उनके मुश्किलों को समझें जो प्रियंका करना चाह रही है।
जी, जी, आज़ादी का उत्सव मना रहे हैं।
और मतलब कि अगर वो नहीं कर सकते तो मतलब कोई तो करे वहाँ, उनको समझे तो सही, उनके हाथ तो पकड़े इस टाइम पे। तो <clears throat> मेरा सोच यही है और मेरे को समझ नहीं है कि यहाँ तीन दिन का फेस्टिवल हो रहा है, आज़ादी के लिए हो रहा है, पर यहाँ भी तो इन लोगों को हेल्प करना है, इनको भी तो।
आप, आपने देखा होगा सुबह एक वीडियो भी आया जिसमें जिस गेस्ट हाउस में प्रियंका गांधी को रखा गया उसके ऊपर ड्रोन है, कमरे वगैरह बहुत ज़्यादा गंदे।
हाँ
आपको लगता है जान का भी खतरा हो सकता है उनको, क्योंकि किसी नेता से मिलने नहीं दिया जा रहा है, किसी को वहाँ जाने नहीं दिया जा रहा है?
बिल्कुल है, बिल्कुल है। पहले तो इस सरकार ने उनकी सिक्योरिटी हटा दी, फिर सेकंड लेवल थर्ड लेवल की सिक्योरिटी दी, उसके बाद घर से निकाल दिया। अब हम जहाँ भी हैं हम खुश हैं, ठीक हैं, पर सिक्योरिटी तो बहुत ही खतरनाक है मतलब कि उनके लिए। वो घर किस लिए दिया गया था? सिक्योरिटी पर्पज से दिया था।
जी।
अगर आज ड्रोन ऐसी चीज़ है, कोई भी कहीं भी हादसा कर सकता है ड्रोन के द्वारा, और वो ऊपर ऊपर से चल रहा है और मतलब कि वीडियो फुटेज बना रहे हैं। अब हम खाली मैसेज दे सकते हैं, वो बात कर सकते हैं। अब अगर ये ड्रोन वोन का चक्कर है तो फिर उनको समझना चाहिए कि तीस घंटे आप एक महिला को वहाँ डिटेन करके रखोगे, दूसरे लीडर्स को आप रिहा कर देते हो, और उनका उनका क्या है मकसद, क्या है? वो उन परिवारों से मिलेंगे, उससे यूपी की सरकार नहीं बदल जाएगी, मतलब कि किसी का सीट नहीं जाएगा, किसी का वो मतलब मुख्यमंत्री ये नहीं है कि अपना लूज कर लेंगे। तो क्या डरते हैं, क्या सोच है, किस लिए डिटेन करके रखा है? तो ये सारी चीजें अब पूरा देश देख रहा है और कोई भी समझेगा यार क्या क्या डरते हो इनसे, क्यों डरते हो?
आपके, आपके घर में बच्चे भयभीत होंगे इन सब वीडियो से, इन सब बातों से।
बहुत ज़रूर, पर मैं उनको संभाल रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है प्रियंका मकसद, उनका मकसद है कि उन परिवारों से मिलना। वो डर के आगे नहीं बढ़ सकते हैं, मतलब कि उनको निडर है, वो आगे बढ़ेंगे। जो भी अगर धक्का मुक्की होगी और ये सारे हादसे आप देखेंगे, आप दो साल में देखेंगे या पाँच साल में देखेंगे कि ऐसे बीसों हादसे होंगे, क्योंकि मतलब कि वो तो आगे बढ़ेंगी। और मतलब कि अगर इन लोगों को समझ नहीं है इसके बारे में कि अगर वो खाली परिवार से मिलना चाह रहे हैं और हमदर्दी जमाना चाह रहे हैं, पर मतलब कि वो सोचें उनका पोस्ट, सीएम पोस्ट चले जाएगा तो वो।
रॉबर्ट जी, आप मानते हैं प्रियंका गांधी जिस तरह से एक्टिव हुई हैं, जब से वो महासचिव बनी, वहाँ के प्रभार उनको मिला है, प्रियंका गांधी को कांग्रेस पार्टी को सीएम का चेहरा घोषित कर देना चाहिए UTTAR PRADESH में, जिस तरह से आक्रामकता से वहाँ पे वो डटी हुई हैं और लड़ाई लड़ रही हैं?
देखिए, ये सोच तो राहुल की सोच होनी चाहिए, जो उनके जो इरादे हैं, प्रियंका को क्या पोस्ट देना चाहिए, किसको क्या करना चाहिए कांग्रेस में। प्रियंका तो मन लगन से काम करेंगी, चाहे जहाँ भी इलेक्शन होगा वो वहाँ जाएंगी और यूपी उनको सौंपा हुआ है, वो पूरा मेहनत करके देखेंगी। क्योंकि आप देखेंगे कि अमेठी के लोग भी हमें अभी मिलने आते हैं बहुत सारे, और वो बहुत खुश, बहुत दुखी हैं बीजेपी के सरकार होने से वहाँ, और वो बहुत खुश थे जब मतलब पहले, और वो कहते हैं कि अब अब महसूस हो रहा है हमें, अब पता चल रहा है, और वो मिलने आते हैं। और अगर जो भी उनकी मुश्किलें हैं, चाहे बीजेपी की सरकारों पर सहायता हम देते हैं, प्रियंका देती हैं, राहुल देते हैं।
एक आखिरी सवाल है मेरा रॉबर्ट जी, आपको लेकर भी काफ़ी सोशल मीडिया पर और लोग, चूँकि कांग्रेस में भी चर्चा होते रहता है कि आप राजनीति में आएंगे, तो क्या माना जाए 22 का विधानसभा एक बड़ा विधानसभा है, तो आप राजनीति में कदम रखेंगे या फिर 24 की तैयारी है आपकी?
हाँ जी। देखिए, मैं मैं लोगों की सेवा बहुत करता हूँ और मेरे को और कुछ नहीं है, चैरिटी करता हूँ, पूरे देश भर में जहाँ भी जा सकता हूँ मैं लोगों को मिलता हूँ और अपने द्वारा करता हूँ, ना किसी से सपोर्ट है ना कुछ है। मुझे उन बच्चों से सीखने को बहुत मिला कि अंधे होकर वो हंसते हैं और खुश हैं, तो हमारे पास हर चीज़ होने पे हमें परेशान नहीं होना चाहिए। और जहाँ भी जाओ, मतलब लोगों को होप है, इस फैमिली से होप है कि आपके होने से मेरे को कुछ तो है कि सपोर्ट है, आपकी बैकिंग है, क्योंकि उन्होंने सदियों से देखा है कि इस परिवार ने क्या दिया है इस देश को।
राइट,
तो पर मेरा ये है कि मैं किसी के नाम के वजह से कुछ नहीं बनना चाह रहा हूँ, मैं अपनी मेहनत से बनूंगा। कोई अगर जगह मेरे को पसंद आएगी, जैसे ये मेरा जो मुरादाबाद है, अगर मैं वहाँ से खड़ा होता हूँ, वैसे तो जब मैं बहुत प्रचार करता था हर चार साल में, हर तीन साल के बाद यूपी में सब जगह और पंजाब में सब जगह मैंने किया, पर हाँ, तो क्या है कि लोगों के साथ डेढ़ महीने दो महीने रह के उनकी भाषा बोलना, उनके साथ चाय पीना, हर चीज़, उनको सबको लगा कि अगर आप रिप्रेजेंट करोगे हमारा भी नाम बनेगा, हमारा भी जो स्टेट है, हमारा एरिया है, वो डेवलप होगा।
हमने देखा भी आपका प्रचार।
तो वो कोशिश करते हैं, चाहते हैं कि मैं आऊँ, और चाहे गाज़ियाबाद हो या कहीं पंजाब में, कहीं यूपी में, मुरादाबाद वगैरह। पर देखेंगे, मैं मेहनत कर रहा हूँ, मैं अपने तरीके से कर रहा हूँ और अगर लोग चाहेंगे कि मैं कुछ बदलाव ला सकता हूँ तभी मैं आऊँगा।
तो आपने तो स्पष्ट कर दिया कि यूपी मुरादाबाद, एक बात और स्पष्ट आपको करना होगा, विधानसभा या फिर लोकसभा।
वो हम देखेंगे, टाइम में देखेंगे। मेरे को मेहनत करनी पड़ेगी, मेरे को समझना पड़ेगा, मेरे को पूरा अपना डिवोशन देना पड़ेगा, क्योंकि फिर दोनों चीज़ नहीं कर सकते हो। फिर आप लोगों के बीच में ही हो और लोगों के लिए काम करोगे और वहाँ रहना पड़ेगा, यहाँ रहकर नहीं हो पाएगा। मेरे को वहाँ रहना पड़ेगा और लोगों के बीच में रहना पड़ेगा, बदलाव लाना पड़ेगा। जिस तरीके से मेरा सोच है, मैं सबको फिट देखना चाह रहा हूँ, उनको फिटनेस में डालूंगा मैं।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया Bharat समाचार को समय देने के लिए।
Thank you, thank you.
तो साफ तौर पे कहना है कि प्रियंका गांधी के साथ जो कुछ भी UTTAR PRADESH में हो रहा है उसके लिए चिंतित हैं और लोकसभा हो या विधानसभा, जल्द रॉबर्ट वाड्रा भी चुनावी मैदान में नजर आने वाले हैं। कैमरामैन राहुल के साथ रवि सर्राफ, Bharat Samachar, Delhi.